संक्षिप्त योग वशिष्ठ मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण, शास्त्र के अनुसार सत्कर्म करने की प्रेरणा पुरुषार्थ से भिन्न प्रारब्धवाद का खंडन तथा पुरुष की प्रधानता का प्रतिपादन। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, रघुनंदन, जैसे नीले, पीले आदि भिन्न भिन्न रंगों की अभिव्यक्ति में प्रकाश ही मुख्य कारण है। उसी प्रकार शास्त्र के अनुसार मन, वाणी और शीर द्वारा व्यवहार करने वाले अधिकारी पुरुषों के समस्त पुरुषार्थों की सिद्धि में उत्साहपूर्वक प्रवृत्ति हो, प्रवृत्ति ही प्रधान साधन है। मनुष्य केवल मन से किसी वस्तु की इच्छा करता है, शास्त्र के अनुसार कर्म से नहीं। वह पागलों की सी चेष्टा करता है, उसकी वह चेष्टा केवल मुँह में डालने वाली है, पुरुषार्थ को सिद्ध करने वाली नहीं। जो मनुष्य जैसा प्रयत्न कर्म करता है, वह वैसा ही फल भोगता है। जो ये कहते हैं कि देवश फल में विपरीतता भी आ जाती है तो उसका कथन ठीक नहीं, क्योंकि अपना पूर्वकृत कर्म ही फल देने के लिए उन्मुख होने का देव कहलाता है। उससे अतिरिक्त देव नाम की कोई वस्तु नहीं दिखाई देती। पुरुषार्थ दो प्रकार का है, एक शास्त्र अनुमोदित अर्थात पुण्य कर्म और दूसरा शास्त्र विरुद्ध अर्थात पाप कर्म। इन दोनों में जो शास्त्र विरुद्ध पुरुषार्थ है वह अनर्थ का कारण होता है और शास्त्र अनुमोदित पुरुष परमार्थ वस्तु की प्राप्ति में कारण है। इसलिए पुरुष को शास्त्रीय प्रयत्न से तथा साधु पुरुषों के संग से ऐसा उद्योग करना चाहिए कि इस जन्म का पुरुष पूर्व जन्म के प्रारब्ध को शीघ्र जीत ले। अपने उत्तम पुरुषार्थ का आश्रय लेकर के दांतों से दांतों को पीसते हुए अर्थात तत्परता पूर्वक प्रयत्न में लगे हुए पुरुष को अपने शुभ पुरुष के द्वारा विघ्न करने के लिए उद्यत पूर्व जन्म के अशुभ पुरुष को जीत लेना चाहिए। ये पूर्व जन्म का पुरुषार्थ प्रारब्ध मुझे प्रेरित करके विशेष परिस्थिति में डाल देता है। इस प्रकार की बुद्धि को बलपूर्वक कुचल डालना चाहिए, क्योंकि वह प्रत्यक्ष प्रयत्न से अधिक प्रबल नहीं है। तब तक प्रयत्न पूर्वक उत्तम पुरुषार्थ के लिए सचेष्ट रहना चाहिए, जब तक कि पूर्व जन्म का अशुभ पुरुष स्वयं पूर्णता शांत ना हो जाए।
अर्थात जब तक पहले जन्मों का किया हुआ अशुभ कर्म समूल नष्ट ना हो जाए, तब तक तत्परता से उत्साहपूर्वक साधन करते रहना चाहिए। जैसे अपने द्वारा कल घटित हुए दोष का आज प्रायश्चित कर लेने पर नाश हो जाता है, उसी प्रकार इस जन्म के गुणों से, शुभ पुरुष से पूर्व जन्म का दोष अशुभ पुरुष अवश्य नष्ट हो जाता है। इसमें कोई संशय नहीं है। पूर्व जन्म के अशुभ या दुखदायक प्रारब्ध को इस जन्म के शुभ कर्मों से विशुद्ध एवं पुष्ट हुई बुद्धि के द्वारा तिरस्कृत करके संसार सागर से, से पार होने के उद्देश्य की सिद्धि के लिए अपने भीतर देवी संपत्ति के संग्रह के निमित्त सदा यत्न करना चाहिए। उद्योग शून्य आलसी मनुष्य गधों के समान गए बीते हैं। अतः स्वयं ही उद्योग छोड़ करके उनकी श्रेणी या तुलना में नहीं जाना चाहिए। शास्त्र के अनुसार किया हुआ उद्योग इस लोक और परलोक दोनों की सिद्धियों का कारण है। मनुष्य को पुरुषार्थ रूपी प्रयत्न का आश्रय लेकर के इस संसार रूपी गड्ढे से स्वयं बलपूर्वक निकल जाना चाहिए। अपने शरीर को प्रतिपादित नाश हुआ समझें। पशुओं के समान आचरण का त्याग करें और सतपुरुषों के योग्य आचार व्यवहार का आश्रय लें। जैसे कीड़ा घाव में पीव आदि का आस्वादन करने करके ही अपना जीवन समाप्त कर लेता है, उसी तरह मनुष्य को घर में स्त्री, अन्न, पान आदि द्रव्य युक्त एवं कोमल तुच्छ पदार्थों का किंचित स्वाद लेकर संपूर्ण पुरुषार्थों के साधन भूत आयु को भस्म कर देना चाहिए। मानव जीवन को व्यर्थ नहीं गवा देना चाहिए। शुभ पुरुषार्थ से शीघ्र ही शुभ फल की प्राप्ति होती है और अशुभ पुरुषार्थ से सदा अशुभ फल ही मिलता है। इन शुभ अशुभ पुरुषार्थों के सिवा देव नाम की दूसरी कोई वस्तु नहीं है। इन्हीं का नाम देव या प्रारब्ध है। इसलिए पहले पुरुषार्थ के द्वारा विवेक का आश्रय लेकर के आत्मज्ञानी रूपी महान प्रयोजन वाले शास्त्रों का विचार करना चाहिए, जो शास्त्र के अनुसार अपनी श्रवण मनन आदि चेष्टाओं द्वारा साधन नहीं करते और चित्त में विषयों का ही चिंतन करते रहते हैं, उन मूढ़ पुरुषों की अत्यंत दूषित भोग इच्छा को धिक्कार है।
पूर्वोक्त पुरुष प्रयत्न यदि सतशास्त्र के अनुकूल तथा सत्संग और सदाचार से युक्त होता है तो वह परमात्म साक्षात्कार रूप अपने फल को देता है। ये उसका स्वभाव है। अन्यथा सतशास्त्र के प्रतिकूल तथा सत्संग और सदाचार से रहित होने पर उससे परमात्म साक्षात्कार रूप परम फल की सिद्धि नहीं होती। यही पुरुष का स्वरूप है। इस प्रकार व्यवहार करने वाले किसी भी पुरुष का प्रयत्न कभी विफल नहीं होता। बाल्य अवस्था से लेकर के भली भांति अभ्यास में लाए हुए सत शास्त्र अनुशीलन और सत्पुरुषों के संग आदि सद्गुणों द्वारा पुरुषार्थ करने से परम स्वार्थ रूप परम साक्षात्कार प्राप्त होता है। इस प्रकार प्रत्यक्ष देखी हुई, अनुभव में आई हुई, सुनी हुई और साधनों द्वारा प्राप्त की हुई परमार्थ वस्तु को जो लोग देव के अधीन मानते हैं, उनकी बुद्धि कुत्सित है और वे साधन से नष्ट भ्रष्ट हो जा, हो गए हैं। निरंतर कल्पित क्रीड़ाओं खेल कूद के कारण अत्यंत चंचलता पूर्ण बाल्य अवस्था के व्यतीत हो जाने पर जब दुखी और गुरी जनक की सेवा में समर्थ बाहुदंड से अलंकृत यौवन अवस्था का आरंभ हो जाए, तब इस मनुष्य को पद पदार्थ के ज्ञान से विशुद्ध बुद्धि होकर के सत्पुरुषों के संग से अपने गुणों और दोषों का विचार करना चाहिए। तात्पर्य यह कि विचार पूर्वक दोषों को त्याग करके गुणों को ग्रहण करना चाहिए। श्री वाल्मीकि जी कहते हैं, भरद्वाज मुनिवर वशिष्ठ जी के इस प्रकार प्रवचन करने पर वह दिन व्यतीत हो गया। सूर्यदेव अस्ताचल को चले गए और उस सभा के लोग वशिष्ठ जी को नमस्कार करके सायकालिक कृत्य संध्या उपासना और अग्निहोत्र आदि करने के लिए चले गए और रात्रि व्यतीत होने पर पुनः सूर्यदेव की किरणों के साथ ही उस सभा भवन में आ गए। सर्ग पांचवा, यही पुरुषार्थ की श्रेष्ठता और देववाद का निराकरण। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, श्री राम, पूर्व जन्म के पुरुष से भिन्न देव कोई वस्तु नहीं है। अर्थात पूर्व जन्मों का पुरुषार्थी देव है। इसलिए मैं देव के अधीन हूँ, कर्म करने में स्वतंत्र नहीं हूँ। ऐसी बुद्धि या विचारधारा को सत्संग तथा सतशास्त्र के अभ्यास द्वारा मन से दूर करके जीवात्मा का इस संसार सागर से बलपूर्वक उद्धार करें।
आलस्यवश सत्कर्म अथवा साधन कभी नहीं छोड़े। जैसे जैसे प्रयत्न होगा, वैसे ही वैसे शीघ्रतापूर्वक फल प्राप्त होगा। इसी का नाम पुरुष है। पूर्व जन्म के उस पुरुष को ही कोई देव की संज्ञा देना चाहे तो दे सकता है। जो तुच्छ विषय सुखों के क्षणिक लोभ में फंसकर उस पूर्वकृत पुरुष या देव को वर्तमान जन्म के पुरुषार्थ द्वारा जीतने का प्रयत्न नहीं करते और सदा देव के भरोसे बैठे रहते हैं, वे दीन, पामर और मूढ़ हैं। क्योंकि पुरुषार्थ के बिना आत्म कल्याण सिद्ध नहीं होता। पूर्व जन्म के तथा इस जन्म के पुरुषार्थ अर्थात कर्म दो भेड़ों की तरह आपस में लड़ते हैं। उनमें जो भी बलवान होता है, वह दूसरे को क्षण भर में पछाड़ देता है। इस जन्म में किया हुआ प्रबल पुरुषार्थ अपने बल से पूर्व जन्म के पुरुष या देव को नष्ट कर देता है और पूर्व जन्म का प्रबल पुरुष इस जन्म के पुरुषार्थ को अपने बल से दबा देता है। पूर्व कृत कर्मों के फल रूप प्रारब्ध और वर्तमान जन्म के पुरुषार्थ, इस दोनों में वर्तमान जन्म का पुरुषार्थ ही प्रत्यक्ष बलवान है। इसलिए अधिकारी मनुष्य को पुरुषार्थ का सहारा लेकर के सतशास्त्रों के अभ्यास और सत्संग द्वारा बुद्धि को निर्मल बना करके संसार सागर से अपना उद्धार कर लेना चाहिए। इस जन्म के और पूर्व जन्म के दोनों पुरुषार्थ पुरुष रूपी वन में उत्पन्न हुए फल देने वाले वृक्ष हैं। उन दोनों में जो अधिक बलवान होता है, वही विजयी होता है, अर्थात धर्मचरण और मुक्ति के विषय में तो इस जन्म का पुरुषार्थ बलवान है और अर्थ एवं काम के विषय में पूर्व जन्म का फल दान उन्मुख कर्म या देव प्रबल है। जो पुरुष उदार स्वभाव से युक्त एवं सत्कर्म के लिए प्रयत्न करने में कुशल हैं, सदाचार ही जिनका लीला विहार है, वे जगत के मोह रूपी फंदे से उसी प्रकार निकल जाता है जैसे सिंह पिंजरे से। जो मनुष्य दृष्ट पुरुषार्थ या परमार परम कल्याण के लिए प्रयत्न का त्याग करके मुझे तो कोई ऐसा करने के लिए प्रेरित कर रहा है, ऐसी अनर्थकारणी कुत्सित कल्पना में स्थित है, उसे दूर से ही त्याग देना चाहिए, क्योंकि वह मनुष्यों में अधम है। संसार में शास्त्रों व्यवहार हैं जो आते जाते रहते हैं, उनमें सुख और दुख, बुद्धि, अनुकूलता तथा प्रतिकूलता जनित राग द्वेष का त्याग करके शास्त्र के अनुसार आचरण करना चाहिए। शास्त्र के अनुकूल और कभी उच्छिन्न न होने वाली अपनी मर्यादा को जो त्याग नहीं करता, उस पुरुष को सारी अभिष्ट वस्तुएँ उसी प्रकार प्राप्त होती हैं, जैसे सागर में गोता लगाने वाले को रत्न, सुख की प्राप्ति और दुख की निवृत्ति। यही मनुष्य का स्वार्थ है। उस स्वार्थ की प्राप्ति कराने वाले जो आवश्यक कर्तव्य या साधन हैं, एकमात्र उन्हीं में तत्पर रहने को ही विद्वान लोग पुरुष कहते हैं। वह तत्परता यदि शास्त्र से नियंत्रित हो तो परम पुरुषार्थ की प्राप्ति कराने वाली होती है। कर्तव्य पालन के लिए जो शीर आदि का संचालन होता है, वही जिसका धर्म है, उस क्रिया, श्रवण, मनन आदि साधन से, सत्संग से और सत्शास्त्रों के सिद्धाय से शुद्ध एवं तेज की हुई अपनी बुद्धि के द्वारा जो स्वयं ही आत्मा का उद्धार किया जाता है, वही परम स्वार्थ की सिद्धि है। विद्वान लोग अंतरहित समतारूप परम आनंद से पूर्ण परमार्थ वस्तु पर ब्रह्म को जानते हैं। जिन साधनों से उनकी प्राप्ति होती है, उनका नित्य निरंतर सेवन करना चाहिए। वे साधन हैं शास्त्रों का स्वाध्याय और सत्संग आदि। जो मनुष्य प्रथम पूर्वक आत्म कल्याण के साधन में संलग्न होता है, उसे अपने पुरुषार्थ से ही हाथ पर रखे हुए आमले की भांति वह अभिष्ट फल प्रत्यक्ष दिखाई देता है। जो इस प्रत्यक्ष पुरुषार्थ को छोड़ करके देवरूपी मोह में निमग्न होता है, वह मूढ़ है। अतः शुभ आशय श्री राम अपनी कोरी कल्पना के बल से उत्पन्न मिथ्याभूत तथा संपूर्ण कारण और कार्य से रहित देव की अपेक्षा न रख करके आत्म कल्याण के लिए अपने उत्तम पुरुषार्थ का आश्रय लो। शास्त्रों द्वारा तथा महापुरुषों के सदाचार से विस्तार को प्राप्त हुए विविध देव, देश धर्मों द्वारा समर्थित जो परमात्मा को प्राप्ति रूप अतिशय प्रसिद्ध फल हैं, उसके लिए हृदय में अत्यंत उत्कट अभिलाषा होने पर उसकी प्राप्ति के लिए चित्त को स्पंदन या चेष्टा होती है। तत्पश्चात इंद्रियों और हाथ पैर आदि अंगों में क्रिया होती है। इनके द्वारा श्रवण, मनन आदि एवं यम नियम आदि साधनों का आरंभ होता है। इसी को उत्तम पुरुषार्थ कहते हैं।
अधिकारी पुरुष का जन्म पुरुषार्थ के सिद्ध होने पर ही सफल होता है, अन्यथा नहीं। ऐसा जान करके सदा आत्म कल्याण के प्रयत्न में ही संलग्न रहना चाहिए। तत्पश्चात साधन विषयक उस तत्परता को सतशास्त्रों के अभ्यास एवं संत महात्माओं तथा ज्ञानी पुरुषों के सेवन द्वारा आत्म ज्ञान रूप फल की प्राप्ति से सफल बनाना चाहिए। आत्म कल्याण के विषय में यदि परम पुरुषार्थ का आश्रय लिया जाए तो ये अवश्य देव को जीत लेता है। ऐसी धारणा रख करके देव और पुरुष के बलाबल का विचार करने के कारण जो परम सुंदर प्रतीत होते हैं तथा जिनमें शम दम आदि साधन भी विद्यमान हैं एवं श्रेष्ठ पुरुषों की सेवा से जिनका अंतःकरण सदा भावित रहता है, ऐसे अधिकारी पुरुषों को तत्व ज्ञान की प्राप्ति के लिए अवश्य उद्यम करना चाहिए। इस जन्म में संपादन करने योग्य स्वाभाविक प्रयत्न ही परम पुरुषार्थ की सिद्धि का हेतु है। ऐसा निश्चित रूप से जान करके ये अधिकारी जीव नित्य संतुष्ट एवं उत्तम ज्ञानी जनों की सेवा रूप अमोघ मधुर और उत्कृत औषध से जन्म मरण को परंपरा रूप भाव रोगर को शांत करे। सर्ग छह समाप्त।